हेलो स्टूडेंट, आज हम अपना इस चैप्टर के लास्ट दो टॉपिक कवर करने वाले हैं, single cell protein and plant tissue culture. Important topic हैं दोनों ही और इसके साथ हमारा चैप्टर क्लोज हो जाएगा और आप पूरा चैप्टर एनसीईआरटी से रिवाइज कर लेंगे। चलिए जानते हैं हम सिंगल सेल प्रोटीन के बारे में। Conventional agricultural production of cereal, pulses, vegetables, fruits, etc. may not be able to meet the demand of food at the rate at which humans and animal population is increasing. तो हमारे जो पारंपरिक खेती बाड़ी के तरीके हैं, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के, कृषि के उत्पाद के तरीके हैं, वो पूरी तरह से हमारी डिमांड को पूरा नहीं कर पाते हैं। जितने हमें अनाज चाहिए, जितने हमें दाने चाहिए, दालें चाहिए, सब्जियां, फ्रूट, ये सब चाहिए, उतना वो हमारी डिमांड पूरी नहीं कर पा, पा रहे हैं, क्योंकि जो पॉपुलेशन है ह्यूमंस का और बाकी जानवरों का, वो दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। So the shift from grain to meat diets also create more demand for cereals as it takes 3 to 10 kilogram of grain to produce 1 kilogram of meat by animal farming. देखिए अब क्योंकि जो लोगों का क्या है, दाने खाने की जगह, ग्रेन खाने की जगह लोग आजकल मीट डाइट पे भी बहुत फोकस कर रहे हैं, मीट भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। तो अब देखिए ध्यान से सुनना बात को, मीट की प्रोडक्शन के लिए जो है वो ज़्यादा सीरियल्स का, ज़्यादा अनाज का प्रयोग होता है। क्यों, कैसे? क्योंकि देखिए क्या लिखा है इन्होंने, तीन से दस किलो ग्रेन अगर बनाने हैं, सॉरी तीन से दस किलो ग्रेन जो हैं वो यूज़ किए जाते हैं एक किलोग्राम मीट की प्रोडक्शन के लिए। देखिए सिर्फ वन के जी मीट बनाने के लिए एनिमल फार्मिंग में एनिमल्स में एक किलो मीट बढ़ाने के लिए तीन से दस किलोग्राम दाने उनको खिलाने पड़ते हैं। तो can you explain the statement in the light of your knowledge of food chain? क्या आप, क्या आपको फूड चेन का पता है? क्या आप इस स्टेटमेंट को अपनी फूड चेन की नॉलेज के अकॉर्डिंग बता पाएंगे? बिल्कुल बता पाएंगे। देखिए ऐसे अगर सिर्फ हम ग्रेन खाएंगे, ठीक है, आ, हम क्या खा रहे हैं? सिर्फ ग्रेन खा रहे हैं, हमने एनिमल्स नहीं खाए, है ना। और यहाँ पे एनिमल्स हैं, सारे एनिमल मैक्सिमम क्या खा रहे हैं, और ह्यूमंस मेनली ह्यूमंस क्या खा रहे हैं? ग्रेन खा रहे हैं। तो इतना जो है एनिमल्स मेनली कौन लेने हैं? ह्यूमन। इतना भी हमको ग्रेन नहीं यूज़ करना पड़ेगा, मतलब ग्रेन चलेगा लेकिन कहीं ना कहीं वो हमारी जो ज़रूरतें हैं उसको पूरा करेगा। वहीं अगर हम एनिमल्स को खा रहे हैं, क्या खा रहे हैं हम? एनिमल्स को खा रहे हैं, तो इन एनिमल्स में मीट का प्रोडक्शन करने के लिए ग्रेन्स की ज़रूरत होती है। ह्यूमन जहां कम ग्रेन कंज्यूम करने वाले थे, वहीं एक किलोग्राम मीट को खाने के लिए ही तीन से दस किलोग्राम ग्रेन्स यूज हो जाएंगे। मतलब ग्रेन का जो लेवल है वो कम होने लगेगा, ग्रेन हमारे पास कम हो जाएंगे जब हम मीट खाएंगे। मतलब मैम ये क्या बात हुई, अगर हम ग्रेन खाते हैं तो ग्रेन का लेवल उतना कम नहीं होगा, लेकिन अगर हम मीट खाते हैं तो ग्रेन का लेवल कम हो जाएगा, उनकी प्रोडक्शन जो है वो कम हो जाएगी। प्रोडक्शन चाहे ज़्यादा भी होगी फिर भी हमें कमी आएगी। क्यों कमी आएगी? क्योंकि मीट का जो प्रोडक्शन हो रहा है, एक किलो मीट का जो प्रोडक्शन हो रहा है उसके लिए तीन से दस किलोग्राम ग्रेन का यूज हो रहा है। इसका मतलब अगर आपको 40-50 किलोग्राम मीट का प्रोडक्शन करना है, मतलब 40-50 किलो का वजन बढ़ाना है एनिमल्स में, तो आपको मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है, उतने से थ्री टू टेन को, उतना ज़्यादा सीरियल ग्रेन यूज़ करना पड़ेगा जितना आप खुद कंज्यूम नहीं करेंगे। लेकिन आप मीट खाएंगे तो मीट बनाने के लिए उतना सीरियल्स जो हैं वो यूज़ करने पड़ते हैं, ठीक। अब इतनी भारी डिमांड को कैसे पूरा किया जाएगा? ये जो यहाँ, हाँ, यहाँ आप डायग्राम देख पा रहे हैं, ये सिंगल सेल प्रोटीन का एक प्रोडक्ट है, ठीक है। देखिए, more than 25% of human population is suffering from hunger and malnutrition. Total हमारा जितना भी पॉपुलेशन है उसमें से 25% जो है वो भूख से तड़प रहा है। अगर किसी को खाना भी मिलता है तो उनकी जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो पूरे नहीं हो पाते हैं। माल न्यूट्रिशन का मतलब हो गया कि अच्छे से जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो बॉडी में नहीं जा रहे हैं। खाना तो खाया लेकिन शरीर का उतना अच्छा डेवलपमेंट नहीं है due to the lack of nutrients. Okay, तो फिर इस चीज को कैसे दूर किया जा सकता है? देखिए, 25% पॉपुलेशन का हिस्सा भूखा हो, माल न्यूट्रिशन हो, ये भी एक बहुत सोचने की बात होती है। हम इंसान हैं, इंसानियत को नहीं भूल सकते। तो उन 25% लोगों को भी किस तरह से फीड किया जा सकता है, कैसा क्या किया जाए कि डिमांड जो है वो पूरी की जा सके। हम ब्रीडिंग कर रहे थे, ब्रीडिंग से इंक्रीज तो हुआ, लेकिन पॉपुलेशन इतना इंक्रीज कर रहा है कि हमको कोई और मेथड्स भी सोचने पड़ेंगे। तो देखिए, इसका एक और अल्टरनेट मेथड क्या है? One of the alternate sources of protein for animal and human nutrition is single cell protein. तो एक अल्टरनेटिव सोर्स आता है प्रोटीन्स का एनिमल्स के लिए और ह्यूमंस के लिए, जो है सिंगल सेल प्रोटीन। मतलब क्या मैम सिंगल सेल प्रोटीन? चलिए देखिए जानते हैं। Microbes are being grown on an industrial scale as source of good protein. बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, अगर हम बोलेंगे सिंगल सेल प्रोटीन, इसका मतलब उस पर एक ही सेल होगा, यूनिसेलुलर कोई ऑर्गेनिज्म होगा जो कि एज अ फूड यूज किया जा सकता है, जिसमें कि अच्छे न्यूट्रिएंट्स, अच्छी प्रोटीन, अच्छी विटामिन्स हमको मिल सकती हैं। ठीक, तो बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को औद्योगिक स्तर पे, इंडस्ट्रियल स्केल पे एक प्रोटीन के अच्छे सोर्स के रूप में ग्रो किया जाता है। एग्जाम्पल आपके पास देखिए, blue green algae like spirulina can be grown easily on the material like waste water from potato processing plants containing starch, straw, molasses, animal manure and even sewage to produce large quantities and can serve as food rich in protein, mineral, fats, carbohydrates and vitamins. क्या कहा कि जो ब्लू ग्रीन एल्गी है, याद रखेंगे स्पाइरुलिना एक नॉर्मल एल्गी नहीं है, it does not comes under king, kingdom Plantae, ये मोनेरा है और साइनोबैक्टीरिया है। तो स्पाइरुलिना को इजीली ग्रो किया जा सकता है किस पे? जो जहाँ पे पोटैटो से अलग अलग उसके प्रोडक्ट्स बनाए जाएँगे। पोटैटो से आप चिप्स बनाते हैं, पोटैटो से आप फ्रेंच फ्राइज बनाते हैं, पोटैटो से कई सारी चीज़ें बनाई जा सकती हैं, पोटैटो से स्टार्च को एक्सट्रैक्ट किया जाता है, है ना। तो पोटैटो प्रोसेसिंग प्लांट का मतलब आप पौधा नहीं लेंगे, वो जगह जहाँ पे पोटैटो का अलग अलग प्रोडक्ट्स बनाए जा रहे हैं उसके स्टार्च को निकाला जा रहा है, ठीक। तो पोटैटो प्रोसेसिंग प्लांट जो है उनसे वेस्ट वाटर निकलेगा, उस वेस्ट वाटर में स्टार्च होगा।
तो इसीलिए उस वेस्ट वाटर में स्पाइरुलिना को ग्रो करवाया जा सकता है। भूसे से गुड़ में मोलासिस गुड़ होता है, है ना, आ, जो एनिमल मैन्योर है जैसे डंग हो गया है ना, खाद क्या हुआ, खाद और डंग एक तरह से खाद का काम करता है। और इवन सीवेज के वाटर में भी स्पाइरुलिना को ग्रो किया जा सकता है। और स्पाइरुलिना में बहुत सारी proteins, mineral, fats, carbohydrate and vitamins होते हैं। ध्यान से सुनिए, स्पाइरुलिना रिच होता है प्रोटीन्स में। वहीं आपने एक और एल्गी पढ़ा था chlorella, which is a rich source of protein and is used by space travellers. Okay, तो वो भी ग्रो करवाया जा सकता है। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है स्पाइरुलिना का। इट डज नॉट मीन कि आप सिर्फ स्पाइरुलिना को ही यूज कर सकते हैं। बहुत सारे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स जिनको हम इजीली कल्चर कर सकते हैं और वो रिच सोर्स हैं बहुत सारी प्रोटीन्स का, विटामिन्स का, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट्स का, उनको हम ग्रो कर सकते हैं। Incidentally, such utilization also reduce environmental pollution. Definitely, अगर आप वेस्ट वाटर को यूज कर रहे हैं, स्ट्रॉ को यूज कर रहे हैं, एनिमल मैन्योर को यूज कर रहे हैं, सीवेज को, इवन सीवेज को यूज कर रहे हैं for the production of, uh, microbes, तो ultimately environmental product, uh, environmental pollution भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ठीक है, चलिए, certain bacterial species like Methylophilus methylotrophus, भूलना नहीं है क्या पढ़ा आपने, क्योंकि हम इंटायरली एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं। कुछ बैक्टीरियल स्पीसीज होती हैं जैसे कि Methylophilus methylotrophus, because of its high rate of biomass production and growth can be expected to produce 25 tons of proteins. Very important data आपको याद रखना है कि कौन सा बैक्टीरिया, अब बैक्टीरियल सिंगल सेल प्रोटीन क्यों बोल रहे हैं हम बैक्टीरिया को, ये मिथाइलोफिलस मिथाइलोट्रोपस जो है ये एक बैक्टीरिया है और ये बहुत जल्दी ग्रो करता है, बहुत जल्दी इसका प्रोडक्शन होता है, इसलिए कहा कि इसका जो बायोमास प्रोडक्शन और ग्रोथ का रेट है वो बहुत हाई है। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये 25 टन तक का प्रोटीन बना सकता है। यूनिसेलुलर बैक्टीरिया जो इतना मल्टीप्लाई कर देगा कि 25 टन्स ऑफ प्रोटीन बना देगा। The fact that edible mushrooms are eaten by many people and large scale mushroom culture is a growing industry makes it believable that microscopic fungi too would become acceptable as food. तो आजकल देखिए हम लोग मशरूम भी बहुत सारी खाते हैं, तो मशरूम कल्चर जो है आजकल एक ग्रोइंग इंडस्ट्री है और ये इतना ग्रो कर रहा है कि हमें यकीन है कि जो माइक्रोस्कोपिक फंजाई है एक दिन वो भी जो है वो एक एक्सेप्टेबल फूड बनेगा। फ्यूचर का फूड अगर आप कहोगे तो फंजाई खाओगे, बैक्टीरिया खाओगे। मैम बैक्टीरिया हमें बीमार नहीं करेंगे क्या? There are good bacteria and bad bacteria. So we are talking about good bacteria. Okay? तो गुड बैक्टीरियाज पे फीड करके फंजाई, एल्गी, ये सब होगा फ्यूचर फूड अगर आज हमने अपने पेड़ों का ध्यान नहीं रखा तो। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं टिश्यू कल्चर की। सिंगल सेल प्रोटीन यहाँ कंप्लीट हुआ, आप समझ गए कि सिंगल सेल प्रोटीन में यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो कि एज अ फूड यूज किए जा सकते हैं, उनका कंटेंट जो है, उनका जो अमाउंट है, बायोमास है, वो बढ़ाया जाएगा ताकि हमारे खाने पीने की ज़रूरतों को पूरा किया जा सके। एक सेल में इतना प्रोटीन का कंटेंट होगा तो हम कहेंगे ना उसको सिंगल सेल प्रोटीन। चलिए, As traditional breeding techniques fail to keep pace with demand and to provide sufficiently fast and efficient system for crop improvement, another technology called tissue culture got developed. What does tissue culture mean? क्योंकि जो भी हमारे ट्रेडिशनल पारंपरिक तरीके थे ब्रीडिंग करने के, वो फेल भी हुए हैं। फेल मतलब ऐसा नहीं हुआ है कि वो काम नहीं कर पा रहे, मतलब है कि जितना हमारा डिमांड है उस पेस के साथ वो खुद का प्रोडक्शन मेंटेन नहीं रख पा रहे हैं। ठीक है, तो हमें बाकी की टेक्नोलॉजी यूज़ करनी पड़ेगी, बाकी का भी कुछ यूज़ करना पड़ेगा। तो टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग हमने डेवलप किया प्लांट टिश्यू कल्चर को। अब क्या मतलब है टिश्यू कल्चर का, तो चलिए समझते हैं। It was learned by scientists during 1950s that whole plants could be regenerated from explant. Explant क्या होता है, ठीक है, that is any part of a plant taken out and grown in a test tube under sterile condition in special nutrient media. ध्यान से सुनिए, 1950 के दशक में साइंटिस्ट ने ये डिस्कवर किया कि आप एक पूरा का पूरा प्लांट जनरेट कर सकते हो मात्र एक एक्सप्लांट से। आगे आपको समझाने की कोशिश की गई कि एक्सप्लांट क्या होता है। बच्चे, एक प्लांट से आए, चाहे आप एक लीफ लोगे, चाहे लीफ का छोटा सा हिस्सा लोगे, कोई टिश्यू ले लोगे, कुछ भी, कोई मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ले लोगे, कुछ भी ले लोगे, ठीक है, उसको आप ग्रो करवाओगे टेस्ट ट्यूब में अंडर स्टेराइल कंडीशन का मतलब है वहाँ पे कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होगा, अच्छे से आप उसको साफ स्टेराइल, स्टेराइल करोगे और अच्छे से न्यूट्रिएंट मीडिया उस टिश्यू को दोगे तो वो बनता है एक्सप्लांट। इस छोटे से टिश्यू से आप एक पूरा का पूरा प्लांट बना सकते हैं। तो एक्सप्लांट क्या हो गया, एक प्लांट का कोई भी हिस्सा जिसको कि आप लेंगे, टेस्ट ट्यूब में ग्रो करेंगे साफ सुथरी स्टेराइल कंडीशंस में और अच्छा न्यूट्रिएंट मीडियम उसको प्रोवाइड करते हैं, तो उस, उस टिश्यू को से हम पूरा का पूरा प्लांट बना सकते हैं और ये टिश्यू एक्सप्लांट कहलाता है। ठीक, This capacity to generate a whole plant from any cell or explant is called totipotency. Very, very important. अगर आपको याद हो तो मैं आपको ऑलरेडी टिश्यू कल्चर पढ़ा चुकी हूँ। आई थिंक फर्स्ट चैप्टर में मैंने तुम्हें टिश्यू कल्चर पढ़ा दिया था, ठीक है। तो ये जो कैपेसिटी होती है कि इतने से सेल से या एक्सप्लांट से एक पूरा का पूरा प्लांट बन जाएगा, उसको हम टोटीपोटेंसी कहते हैं। कई बार पूछा जाता है कि टोटीपोटेंसी क्या होता है, तो टोटीपोटेंसी क्या होता है कि एक सेल से, एक एक्सप्लांट से आप पूरा प्लांट जनरेट कर लेंगे, ठीक है। चलिए, it is important to stress here that the nutrient medium must provide a carbon source such as sucrose and also inorganic salts, vitamins, amino acids and growth regulators like auxin, cytokinins, etc. ठीक है, चलिए इस बात पे भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है कि जो न्यूट्रिएंट मीडियम होगा उस एक्सप्लांट के लिए जो न्यूट्रिएंट मीडियम होगा उसमें कोई ना कोई कार्बन का सोर्स होना चाहिए, जैसे कि सुक्रोज। सुक्रोज में बहुत सारे कार्बन्स होंगे, ठीक है, इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स होने चाहिए, विटामिन्स होने चाहिए, अमाइनो एसिड होने चाहिए और ग्रोथ रेगुलेटर्स भी होने चाहिए, ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन, क्योंकि ऑक्सिन और साइटोकाइनिन ही हैं जो रूट और शूट की फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। ऑक्सिन रूट को फॉर्म करता है, साइटोकाइनिन शूट को फॉर्म करता है, ठीक। By application of this method, it is possible to achieve propagation of a large number of plants in very short duration. तो इन मेथड्स का, ये जो मेथड है, इनका यूज़ करके हम बहुत जल्दी बहुत सारे प्लांट्स को प्रोपगेट कर सकते हैं, ग्रो करा सकते हैं बहुत कम पीरियड में, ठीक। मैंने आपको प्रीवियस जब टिश्यू कल्चर पढ़ाया था फर्स्ट लेक्चर में आई थिंक, वहाँ पे आपको डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन भी करवाया था और डायग्राम ड्रॉ करने के लिए भी कहा गया था। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे डायग्राम्स को इंक्लूड नहीं किया है। तो this method of producing thousands of plant through tissue culture is called micro propagation. याद रखिए माइक्रो प्रोपगेशन क्या हुआ, टोटीपोटेंसी क्या हुआ।
माइक्रो एक्सप्लांट क्या हुआ? तो ये जो मेथड है बहुत सारे प्लांट बनाने का through tissue culture, thousands of plants बना देंगे हम टिश्यू कल्चर से, इसको हम माइक्रो प्रोपगेशन कहते हैं। चलिए, Each of these plants will be genetically identical to the original plant from which they were grown, that is, they are soma clones. मतलब अब जितने भी प्लांट्स आपने टिश्यू कल्चर से बनाए वो सारे के सारे अपने ओरिजिनल प्लांट से, ओरिजिनल प्लांट मतलब सपोज करो ये एक ओरिजिनल प्लांट है, इससे कोई टिश्यू या सेल लिया गया और इसको कल्चर कर दिया गया, ठीक, इसको क्या कर दिया गया, कल्चर कर दिया गया। सिर्फ एक नहीं, ये समझ लो कि बहुत सारी सेल्स कल्चर कर दी। अब इनसे जो है वो क्या बन जाएँगे, नए प्लांट्स बन जाएँगे, ठीक है। ये एक्सप्लांट था ना, एज अ एक्सप्लांट लिया जिसको अच्छे से न्यूट्रिएंट मीडियम दिया और ये अब अच्छे से ग्रो करेगा, ठीक। तो ये जो प्लांट आएँगे ये बिल्कुल अपने पेरेंट प्लांट की तरह होंगे जिससे कि ये एक्सप्लांट लिया गया था, है ना। तो ये बिल्कुल सेम होंगे, लेकिन बने किससे हैं, सोमैटिक सेल से बने हैं, इसीलिए हम इनको क्या कहेंगे, सोमा क्लोन्स। सोमा क्लोन्स जो हैं वो अ, कैसे होते हैं, प्लांट टिश्यू कल्चर्स में जो हम नए प्लांट बनाते हैं वो आइडेंटिकल होते हैं जेनेटिकली अपने पेरेंट प्लांट की तरह, उनको सोमा क्लोन्स कहते हैं। चलिए, Many important food plants like tomato, banana, apple, etc. have been produced on commercial scale using this method. तो बहुत सारे प्लांट्स को जो है वो बनाया गया है टिश्यू कल्चर से, टोमेटोज को बनाया है, बनाना को बनाया है, एप्पल को बनाया है, जिनका भी हमें कमर्शियल फायदा होता है उनको हमने ग्रो करवाया है। Try to visit a tissue culture laboratory with your teacher to better understand and appreciate the process. तो चलिए कोई नहीं, जिस दिन हम मिलते हैं हम कोशिश करेंगे कि किसी टिश्यू कल्चर की लेबोरेटरी में जाएँगे और समझने की कोशिश करेंगे कि ये प्रोसेस कैसे होता है, ठीक। Another important application of the method is the recovery of healthy plants from diseased plant. This is very important application of tissue culture कि आ, अगर एक बीमार पेड़ भी है जिस पे कुछ बीमारी लगी हुई है तो उसके किसी हिस्से में बीमारी होगी, आप उस प्लांट के किसी दूसरे हिस्से का यूज करके हेल्दी प्लांट्स बना पाएँगे। तो क्या हुआ, recovery of healthy plant from a diseased plant. Okay, even if the plant is infected with virus, the meristematic या apical and axillary is free of virus. तो मेरिस्टेम जो होता है, अगर पूरे प्लांट में वायरस भी है, पूरा प्लांट इन्फेक्टेड है, तब भी मेरिस्टेम जो होगा एपिकल या एक्सिलरी, जिसको हम बोलेंगे एपिकल मतलब ये वाला ना, ठीक, या एक्सल्स में जो ग्रो करेगा, यहाँ पे कुछ जो ग्रो करेगा, ठीक है, एपिकल और एक्सिलरी, ठीक। तो एपिकल या एक्सिलरी जो है इस तरह से ले लो, ये लेटरल बड्स हुई लेकिन एपिकल नहीं, ये लेटरल हुई, एक्सिलरी जो एक्सिल में बनती है। तो जहां भी मेरिस्टेम होगा वो क्या होगा, वायरस से फ्री होगा। Hence one can remove the meristem and grow it in vitro to obtain virus free plants. तो अगेन हम मेरिस्टेम को रिमूव करेंगे और नया उससे प्लांट बना दें, बना देंगे जिनमें कोई वायरस नहीं होगा। Scientists have succeeded in culturing meristem of banana, sugarcane, potato, etc. तो मैं किसके मेरिस्टेम यूज किए गए हैं, बनाना, शुगरकेन और पोटैटो के मेरिस्टेम्स को यूज करके जो है वो प्लांट्स को तैयार किया गया है। Scientists have even isolated single cells from plant and after digesting their cell walls have been able to isolate naked protoplast surrounded by plasma membrane. देखिए बोल रहे हैं कि साइंटिस्ट ने क्या कर दिया है, एक प्लांट से एक ही सेल को निकाला और आप जानते हैं कि सेल के बाहर क्या होता है, सेल वॉल होता है। तो साइंटिस्ट ने एंजाइम्स का यूज करके उस सेल वॉल को डिग्रेड कर दिया, बचा क्या, सिर्फ नेकेड प्रोटोप्लाज्म बचा जिसके बाहर सिर्फ क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। अब isolated protoplast from two different varieties of plant each having a desirable character can be fused to get a hybrid protoplast which can be further grown to form new plant. ठीक है, इसको साइब्रिड भी बोलते हैं हम, और क्या बोलते हैं हम इसको, साइब्रिड। हाइब्रिड प्रोटोप्लास्ट को हम क्या बोलते हैं, और साइब्रिड भी बोलते हैं। ठीक है, तो क्या हुआ इसमें, इसमें प्रोटोप्लास्ट का प्रोटोप्लास्ट क्या मतलब आपके पास जो है वो, वो न्यूक्लियस का प्रोटोप्लास्ट हो बोले हैं ना आप, साइब्रिड नहीं बोलेंगे इसको। ठीक है, ये हम हमारे पास सोमैटिक हाइब्रिड की तरह ही आप लेंगे, क्योंकि जब सिर्फ साइटोप्लाज्म को फ्यूज किया जाएगा ना, न्यूक्लियाई फ्यूज नहीं करेंगे, तब साइब्रिड फॉर्म होता है। ठीक, प्रोटोप्लाज्म का मतलब है साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म सब फ्यूज हो रहा है। तो ध्यान से सुनना कि ऐसे प्रोटोप्लास्ट हमने लिए दो प्लांट से जिनमें हमारे डिजायर्ड ट्रेट हैं, सिर्फ क्या लिया, प्रोटोप्लाज्म लेंगे, ठीक, और उनको भी हम फ्यूज कर सकते हैं और उनसे हाइब्रिड प्रोटोप्लास्ट बना सकते हैं। हाइब्रिड प्रोटोप्लास्ट में क्या होगा, दोनों के कैरेक्टर्स होंगे और उसको एज अ नए प्लांट की तरह ग्रो कर सकते हैं। These hybrids are called somatic hybrids while the process is called somatic hybridization. तो ऐसे हाइब्रिड जो बने उसमें कोई गैमीट का यूज नहीं किया गया, ठीक है, नॉर्मल सोमैटिक सेल का यूज किया गया, सोमैटिक सेल के प्रोटोप्लास्ट का यूज किया गया, तो इनको हम कहते हैं सोमैटिक हाइब्रिड्स, और जो प्रोसेस होता है उसको हम सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन कह, कहते हैं। ठीक, चलिए, Imagine a situation when a protoplast of tomato is fused with that of potato and then they are grown to form new hybrid plant combining the tomato and potato characteristics. चलिए कोशिश करिए सोचने की कि क्या किया, किसके किसके प्रोटोप्लास्ट को फ्यूज किया गया। टोमेटो और पोटैटो के प-, आलू और टमाटर के प्रोटोप्लास्ट को फ्यूज कर दिया। अब क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स आएंगे? Well, this has been achieved, ऐसा किया गया है, resulting in the formation of pomato. Pomato में क्या होता है कि उसके निचले वाले हिस्से पे जो है वो आलू लगेंगे, ठीक है, निचले वाले हिस्से पे क्या लगेंगे, आलू लगेंगे, वहीं ऊपर वाले हिस्से पे जो है वो क्या लगेंगे, टमाटर वहां पे लगेंगे, ठीक है। तो ये pomato, but unfortunately this plant did not have all the desired combination of characteristics for its commercial utilization. हालांकि ये बनाया गया है, लेकिन जो पूरे डिजायर्ड कैरेक्टर्स हमें चाहिए थे वो सब कैरेक्टर्स इसमें नहीं है कि हम इसको कमर्शियली यूटिलाइज कर सकें, इससे हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट।